के अंदर में आपके साथ गुगल कैमेरा शेर करने बाल हूँ अपने रेविनोट फोर्ड के अंदर सो अगर आप एक रेविनोट फोर्ड यूजर हो और अगर आपके पास रेविनोट फोर्ड नहीं है तब भी दोस्तो इस वीडियो का आप कांटिन्यू पूरा देखिए क्य दोस्तो जी कैम का एक नया अप्रेट आया है जी कैम 6.1 इसके अंदर रेविनोट फोर के लिए दोस्तो नाइट मोट को फिक्स करके दिया गया है कैफी अच्छी बात है दोस्तो आपको कैमेरा के उसर इंटरफेस दिखा दे रहा हूँ कुछ इस तरह से आपको मिल जाएग का दोस्तो जी कैम अल्टिमेटी रेविनोट 4 के लिए अव्लेवल हो गया है पिक्सल 3 के टैमेर अप्पलिन केशन अवलेवल हो गया रेविनोट 8 के लिए आपको इसर इंटरफेस मिलता है वेडि सिम्पल दोस्तो अपको मोर के अंदर नाइट स्लाइट मिल जाता है जो नाइट स्लाइट है दोस्तों पर्फेक्टली वाक कर रहा है बैक कामर के अंदर फॉन कामर के अंदर इतना अच्छे से कामनी कर रहा है आपको बतातों दोस्तों जो नाइट स्लाइट है इसके साथ आप बहुत ही अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हो even in low lighting condition, dark के अंदर extreme dark के अंदर जो नाइट स्लाइट है ठांग से काम नहीं करता है नौइस आ जाता है फोटोस के अंदर पर even in low lighting condition बहुत अच्छे से काम करता है अपना night mode यहापर आपको ऊप्षन मिल जाता है फोकसिंग के लिए अगर आपका object का नियार में है तो नियार से जूज कर सकता हो अगर फार है तो यहाँ से फार जूज कर सकता हो इफिन in night's light आप चाहो तो zoom बीन भी कर सकते हुँ उसके तरह जूज कर सबस्टों से ऑब भी कर सकता है अगर आ अप night side के अंदर पिछर को क्लिक करते हो और एक खासी है दोस्तों यहाँ पर आप चाहो तो Full HD 60 fps तक video recording कर सकतों यह जो recording देख पर हो दोस्तों यह 30 fps के अंदर है अगर मैं यहाँ पर 60 fps कर देता हूँ तो यहाँ पर आप 60 fps तक भी video recording कर सकतों और video recording सच में धंग से बहुत अच्छे से काम करता है कोई भी पबलम नहीं है Full HD 60 recording के लिए उसके साथ से दोस्तों यहाँ पर आपको video stabilization के भी option मिल चाहेगा इस update के अंदर पर यहाँ पर 4K 60 fps का support नहीं है Gcam जो है दोस्तों 4K 60 fps को support नहीं करता है यहाँ पर दोस्तों नाइट स्राइट के अंदर photo spare और slow motion में दिया गया है जो slow motion है वो अभी यहाँ पर काम नहीं कर रहा है इस update के अंदर सभी दोस्तों Gcam के अंदर यहीं पबलम है जो slow motion है वो धंग से काम नहीं करता है मुझे मालूम नहीं क्यों अभी तक एक पावलम फिक्स नहीं हुआ चलते हैं सेरीस के अंदर आपको कुछ चीज बताना है यह जो मोट है दोस्तों ए जी बी एस जी मोट है यह जो मोट है जो एपिक है दोस्तों इस्पेशली रेड्मी नोट 4 मिल्यू के लिए ही तैयार किया गिया है इस्पेशली नाइट स्लाइट को फिक्स करने के लिए अगर आपके बास को यह भी डिवाइस से उसके अंदर अगर एपिक हाम नहीं कर रहा है तो निवर्याज मत होना मैं उल्लेटी ढेट सारी वीडियो बना चुका हूँ गूगल कामेरा के बारे में मेरी चैलिब्स को पर जाओ वीडियो स्के लिएस के लिए यापशन के लिएक लिए काहस्ती है वीडियो स्टक्वलेशन के यह पर अप्शन दिया हुआ है यहाँ पर आती है दोस्तों B S G mode आपको बाद हो दोस्तों ए जो mode है इस mode का अंतरो भग को धेर सारी option मिल जाएगी ठीके तो यहाँ पर आप देखेब देख पार हो इंटरफेस स्टाइल के अंदर आपको मिलता है कुछ इस तरह से Pixel 2, Pixel 3 आप चूश कर सकते हो यहाँ पर back camera के अंदर दोस्तों इन डिफर्ट Pixel 3 XL का camera है, font camera के अंदर भी Pixel 3 XL का camera है यहाँ फ़र आप config के अंदर चाहो तो changes भी कर सकते हो मैं आपको recommend करते हो दोस्तों कोई भी changes के साथ छेट चाहर मत करना क्योंकि दोस्तों यह आपका camera application है उसे crash भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको HDR parameter मिलता है, night slide parameter बहुत सरी option है जो को आपको खुछ से try करना होगा, saturation के लिएक से दिया गया है, fixes यहाँ पर दिया गया है, यहाँ आप slow mode तो heavily में इसके साथ अब recording नहीं कर पाऊगे, anyway, so BSG mode settings करके ऊपर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिसके साथ आप छेट चाहर करने की कोशिश मत करना, यहाँ पर जो portrait mode है दोस्तों portrait mode font के अंदर काम नहीं कर रहा है, पर पीछे दोस्तों portrait mode धंग से काम कर रही है, यहाँ पर portrait mode के अंदर आप चाहो तो face retouching को यूज कर सकतो, nature soft कर color से मिल जाता है, flask साथ भी आप portrait mode को क्लिक कर सकतो, even आप zoom भी कर पाऊगे portrait mode के अंदर जो काफी अच्छी बात है, जो panorama mode है दोस्तों वह भी यहाँ पर काम कर रहा है, यहाँ पर panorama के अंदर आपको audio recording का भी option मिल जाएगा, so overall दोस्तों यह जो camera application है, night slide के लिए बहुत ही अच्छा है, रिपनोट 4 के लिए बहुत ही अच्छा है, यह जो camera application है, dedicatedly जो google camera है, जो developer है दोस्तों, BSG, इस developer ने दोस्तों, रिपनोट 4 के लिए ही तैयर की है camera application, जलू से इस camera application को try करना, अगर आप download करना जा सकता है, अगर आपको यह वीडियो पस्ता है, जरू से इस वीडियो को like करना, इस रिके और भी interesting tech वीडियो को देखने के लिए हमने चलन को subscribe करके, गंटीबल आइकन को जरू से दवाईए, thank you for all this video, have a nice day